ओम हरिओम तत्सत। जीवन में सुख हो या दुख, ये दोनों ही अस्थायी हैं। सुख और दुख तो चंद सूरज की छाया और प्रकाश के तरह है, लेकिन ये सुख और दुख क्यों आते हैं और फिर क्यों चले जाते हैं? इसका कुल कारण यह है कि हमारा विचार, परिस्थितियां कभी अनुकूल होंगी, कभी प्रतिकूल होंगी। यदि हमारी मनः स्थिति बिल्कुल सही है तो सारी चीजें बिल्कुल सही होंगी। बात आती है विचार की। देखिए, ये सुख और दुख तो विचारों से है। आपके जैसे विचार हैं उसी तरह से आपके व्यवहार हैं। विचार से ही व्यवहार है, और व्यवहार अच्छा है तो परिवार अच्छा होगा, परिवार अच्छा है तो सोमवार अच्छा है, मंगलवार अच्छा है, जीवन में हर वार अच्छा है यदि आपका व्यवहार अच्छा है। और व्यवहार कहाँ से है? विचार से है। लेकिन हमारी बात उठी थी सुख और दुख। इन सुख और दुख से भी परे एक चीज है और वह है आनंद। हम अपने विचारों में यदि वासना, महत्वाकांक्षा और इन सारी चीजों को समेटे रहेंगे तो बिल्कुल सुख और दुख के रास्ते से, उबड़ खाबड़ रास्ते से हम लोग चलते जाएंगे। वस्तुतः हम यदि देखें तो अपने बच्चों को, छोटे-छोटे बच्चों को और जीवन के एक तिहाई उम्र तक, 25 से 30 साल तक हम बच्चों को सिखाते क्या हैं? महत्वाकांक्षा उनके अंदर पालते हैं। तुम दौड़ में सबसे आगे रहो, चाहे उस दौड़ में तुम जिंदगी से हार जाओ, लेकिन सबसे आगे रहो। क्यों आगे रहो ये हम कभी नहीं बताते हैं। उस दौड़ में, उस आगे में तुच्छ महत्वाकांक्षा, तुच्छ वासना हम समेटे रहते हैं और यही वासना आगे चल करके कई बार जिंदगी को नर्क बना देता है। व्यक्ति छोटे साइकिल से खुश ना होकर मोटरसाइकिल खरीद लेता है, मोटरसाइकिल से कार खरीद लिया, कार में भी जो है रोल्स रॉयल्स और न जाने कितनी बड़ी-बड़ी कार खरीद करके भी वह संतुष्ट नहीं हो पाता है। क्यों नहीं संतुष्ट हो पाता है? कि वह अपना एक महत्वाकांक्षा का जो विचार है, एक जो वासना का विचार है, यह कभी किसी का आज तक जो है इससे मन नहीं भरा। पूर्व में आप कई सारी कहानियां पढ़ते होंगे राजा महाराजा की, जिन्होंने हजारों शादियां करी। क्या वासना से उनका मन भर गया? कभी नहीं भरा। क्या वेश्या, किसी भी वेश्या से, किसी प्रोस्टिट्यूट से जाकर के पूछिए, क्या उसका शारीरिक भूख शांत हो गया? नहीं हुआ। किसी शराबी से जाकर के पूछिए, क्या उसका भूख शांत हो गया?
किसी धार्मिक व्यक्ति से ही आप जाकर के पूछिए, क्या उसका मन शांत हो गया, भूख शांत हो गया? नहीं। देखिए, विचार विचार है, चाहे वह संसारिक हो या धार्मिक हो, विचार तो विचार है और बस ढंग अलग है दोनों का। कहने के लिए हम एक अच्छा शब्द दे देते हैं कि ये धार्मिक व्यक्ति है, यह संसारिक व्यक्ति है। व्यक्ति व्यक्ति ही है, क्योंकि व्यक्ति का व्यक्तित्व तो उसके विचारों से है। यदि विचार में संसारिकता छोड़ करके आध्यात्मिकता आ गया तो हमको लगता है कि वह आदमी अच्छा है, लेकिन वह आनंद की पराकाष्ठा नहीं है। अब जो हम शुरू में आपको बताए थे सुख और दुख, तो वस्तुतः यह सुख और दुख के परे एक आनंद है, इसीलिए तो हम परमानंद कहते हैं। और वह परमानंद सिर्फ और सिर्फ विचार शून्यता में है। जब हम विचार शून्य हो जाते हैं, निर्विचार हो जाते हैं, तभी वह सुख का थोड़ा-थोड़ा अनुभव शुरू होता है। विचारों में तो लोग पर, पद के लिए जो है ललायित है, परमात्मा के लिए ललायित नहीं है। कुछ लोग तो जीवन भर पद के लिए ललायित रहते हैं, धन के लिए ललायित रहते हैं, अच्छे बीवी, अच्छे बच्चे, बच्चों के परवरिश में अपना पूरा जी जान लगा देते हैं। उनकी जो स्वाभाविक गुण है बच्चों की, जो जीवन आनंद में वो जी सकते थे, उनको हम नहीं जीने देते हैं। उनके अंदर तो हम वासना भर देते हैं, दौड़ में शामिल कर देते हैं कि क्लास में सबसे आगे होना है, यदि दुकानदारी करते हो तो सबसे आगे रहना है, बिजनेस करते हो तो सबसे आगे रहना है। ईसा मसीह कहते हैं कि इस संसारिक दौड़ में जो सबसे ज्यादा आगे रहा परमात्मा के दर पर, वो सबसे पीछे छूट जाता है। वस्तुतः इन संसारिक दौरों से जो बिल्कुल अलग है वही इस परमात्मा के दौड़ में शामिल हो सकता है। और क्यों दौड़ना, क्यों इच्छा करना? व्यक्ति जीवन भर धन, आगे की दौड़, महत्वाकांक्षा, इन चीजों को पूरा करते करते शारीरिक रूप से तब जब थक जाता है, जब देखता है कि हमने जीवन में कुछ पाया ही नहीं, जीवन में हमने कुछ पाया ही नहीं, या सब कुछ पा करके भी कुछ नहीं पाया, तब उसको लगता है कि अब हम धार्मिक आदमी बन जाएं, हम जो है मंदिर जाएं, हम जो है मस्जिद जाएं, हम परमात्मा को पाएं। पद तो मिला नहीं, या पद जो मिला उससे हमारी संतुष्टि नहीं हुई तो हम परमात्मा को पालें। फिर मन को एक हम धोखा दे देते हैं। धन नहीं मिला तो धर्म के पीछे पड़ गए, पाने की जो लालसा है, पाने की जो उत्कंठा है, बनी रह गई। इसी पाने की दौड़ को खत्म करना है, इसी महत्वाकांक्षा को खत्म करना है, परमपिता परमात्मा से प्रेम स्थापित करना है। और ये प्रेम किया नहीं जाता है, जब प्रेम हो जाता है। कुछ लोग धार्मिक बनने के लिए नशा व्यसन छोड़ देते हैं, नॉनवेज खाना छोड़ देते हैं, शाकाहारी हो जाते हैं, फालतू की बातें नहीं करते। इन चीज़ों को छोड़ने से कोई मतलब नहीं है। जब जीवन में ये सारी चीज़ें स्वतः छूट जाएं तब समझिए कि हाँ, हम जो है उस रास्ते पर चलने के लिए तैयार हो गए हैं। स्वतः छूटना चाहिए, आपके नकारात्मक विचार स्वतः छूटने चाहिए। आपके मांसाहार हो, नशा व्यसन हो या संसारिक अधोगति के जो विचार हैं, यह स्वतः छूटना चाहिए। वासना, काम वासना, ये सारी चीजें स्वतः जब छूटेंगी तब समझिए कि आप परमात्मा के, परमानंद के द्वार पर खड़े हैं। यदि आप इसको काम, क्रोध, मद, लोभ, इन सारी चीजों को, ईर्ष्या को, तृष्णा को जबरदस्ती छोड़ते हैं तो यहाँ तो आप छोड़ देंगे दिखावे के लिए, लेकिन मन के अंदर ये सारी चीजें और प्रबल होकर के, शक्तिशाली होकर के वो चीजें चलते रहती हैं। वह जो है, जो व्यक्ति, बहुत ऐसे व्यक्ति मिलते हैं, साधु महात्मा मिलते हैं जो जो है ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं, लेकिन उनके मन में एक नंगे स्त्री का जो है चरित्र चलते रहता है। तो वैसे जो है ब्रह्मचर्य का क्या फायदा? ब्रह्मचर्य का पालन किया नहीं जाता। आपके प्रारब्ध के, आपके कर्म के अनुसार जीवन में जब ब्रह्मचर्य उतरता है, जब परमपिता परमात्मा की कृपा होती है, तो उस ब्रह्मचर्य का एक भाव होता है, एक स्वभाव होता है। कुल मिलाकर के इन सुख और दुख से परे जाकर के परमानंद की प्राप्ति यदि हमें चाहिए, करनी है, परम आनंद की जो है सुख हम लेना चाहते हैं, तो ये बहुत जरूरी है कि हम विचार शून्य हों, चाहे वह विचार हमारे अच्छे हों या बुरे हों। विचार विचार होते हैं, तूफान तूफान होता है। तूफान कभी अच्छा नहीं होता है, तूफान कभी बुरा नहीं होता। तूफान तो तूफान है। इस तूफान को खत्म करना है, मन को खत्म कर देना है, विचार को खत्म कर देना है, विचार शून्य हो जाना है। वहां पर हमारे जो है संसारिक विचार हो, धार्मिक विचार हो, या महत्वाकांक्षा हो, या अहंकार हो, या प्रमुदिता हो, या कुछ भी हो, वो सब खत्म हो जाए, शून्य हो जाए। और इस शून्य का एक ही जो है कि हम थोड़ा सा ध्यान में बैठें। यदि आपको शब्द से भी पार जाना है तो एक शब्द के सहारे, देखिए दर्पण हम लोग देखते हैं, दर्पण में वस्तुतः हम हैं नहीं, लेकिन दिखते तो हैं। अब दर्पण में है नहीं लेकिन दिख रहे हैं, इसका मतलब है कि दर्पण को देख करके हम अपने आप को सुधार कर लें। यदि हम अपने आप को संवार सकते हैं तो उस दर्पण की उपयोगिता है, अन्यथा उस दर्पण में जो दिखता है वो है नहीं, और जो देख रहा है वो स्वयं को देख नहीं पा रहा है। इसलिए इस दर्पण का जो है शायद निर्माण किया गया होगा। इसी तरह यह संसार है। संसार में हम जो चीजें देखते हैं वस्तुतः है नहीं, वो है ही नहीं, लेकिन फिर भी संसार है, क्योंकि संसार इस मानव जीवन के लिए एक साधन है कि हम परमपिता परमात्मा को प्राप्त कर लें, मोक्ष को प्राप्त कर लें। और मोक्ष कोई वस्तु नहीं है। फिर यदि हम वस्तु समझ जाते हैं, मोक्ष प्राप्त करने के लिए यदि हम संघर्षरत हो जाते हैं, हम जबरदस्ती के अपने विचारों को भगाना चाहते हैं, हम अपने अज्ञानता को भगाना चाहते हैं, तो फिर हम उसी में उलझ गए। अज्ञानता को आप भगा नहीं सकते हैं। आप तो ज्ञान को, किसी घर में अंधकार है, आप सोचे कि हम अंधकार को खत्म कर लें तो प्रकाश जलाएंगे, तब लाइट जलाएंगे, तो आप न कभी लाइट जला पाएंगे न अंधकार खत्म कर पाएंगे। आप वस्तुतः उस प्रकाश को जला दीजिए, आप स्विच ऑन कर दीजिए तो अंधकार स्वतः खत्म हो जाएंगे। इसलिए यदि आपको कुछ जीवन में आनंद चाहिए तो उस आनंद का अनुभव करने लगिए, तो जितने भी सुख और दुख हैं वो खत्म हो जाएंगे। देखिए, सुख हमेशा क्षणिक होता है। आप गुलाब जामुन खाते हैं, यदि अच्छा लगता है तो आप एक खाएंगे, दो खाएंगे, चार खाएंगे, उसके बाद कितना खाएंगे आप नहीं खा सकते हैं। जब तन के स्तर पर प्रेम होता है तो उसको वासना कहते हैं, जब व्यवहार के स्तर पर होता है तो उसको प्यार कहते हैं, जब आराधना के स्तर पर होता है, जब मन के स्तर पर होता है तो उसको भावना कहते हैं, और जब भगवान के स्तर पर होता है तब उसको प्रार्थना कहते हैं। तो प्रार्थना हमें करनी है तो हम प्रार्थना मन के अंदर जगाएं तो वासना स्वतः धीरे धीरे खत्म हो जाएगी। तो जिस चीज को आप चाहते हैं, आप यदि आनंद प्राप्त करना चाहते हैं तो विचार शून्य हो जाइए, ये विचार को खत्म कीजिए, चाहे वो विचार अच्छे हों बुरे हों। विचार अच्छे और बुरे होते नहीं हैं। जैसे कि मैं बार बार बोलता हूँ, तूफान तो तूफान है, तूफान न कभी अच्छा होता है न कभी बुरा होता है, बस होता है, ये समझ लीजिए। ये होना ही होना ही तकलीफदेह है। इसलिए शांत समुद्र के तरह अपने विचारों को कहीं न कहीं उस शून्यता में और थोड़ा मेडिटेशन में उतरने की कोशिश कीजिए, ध्यान में उतरने की कोशिश कीजिए। ध्यान से आप विचार शून्य होने की कोशिश कीजिए, निर्विचार होने की कोशिश कीजिए। मैं ये कभी नहीं कहता हूँ कि आप धार्मिक विचारों को ओढ़ लीजिए। हाँ, आप ये बोल सकते हैं कि हो सकता है कि संसारिक विचार से धार्मिक विचार अच्छे हों। भाई, उस शराब से अच्छा है दूध पीना, अच्छी बात है, ये बुरी बात नहीं है। लेकिन मेरा ये कहना है कि दूध पीने की भी आदत क्यों डालना, सुख की भी आदत क्यों, भाई दुख से आपको छुटकारा मिल गई, लेकिन सुख में भी क्यों पड़े रहना। उस परम आनंद में थोड़ा जीवन गुजारिए, उस परम आनंद को थोड़ा अनुभव कीजिए। तो उस परम आनंद की जब प्राप्ति कर लेंगे तो ये संसार ही आपका जो है स्वर्ग हो जाएगा। स्वर्ग कहीं ऊपर नहीं है और नर्क कहीं नीचे नहीं है। नर्क तो तर्क में है, जहाँ तर्क है वहाँ नर्क है, जहाँ समर्पण है वहाँ स्वर्ग है। इसलिए आइए आज हम इस जो है निर्विचार भाव से हम स्वयं को भगवान के चरणों में सब समर्पण कर दे। और समर्पण ही स्वर्ग है। कहीं ऊपर स्वर्ग नहीं, ऊपर तो आसमान है, नीचे कहीं पताल में नर्क नहीं है। नीचे तो आप खोदेंगे तो हो सकता है, चूंकि दुनिया गोल है, आप ऊपर भारत में बैठे हैं, नीचे खुदाई करेंगे तो हो सकता है अमेरिका मिल जाए, ऑस्ट्रेलिया मिल जाए। अमेरिका वाले खुदाई करेंगे तो नीचे जो है भारत मिल जाए, बोलेंगे कि अच्छा यही नरक है, यहीं पे शैतान मिलते हैं। नहीं, नीचे कुछ नहीं है। नीचे और ऊपर तो सिर्फ हमारे जो है भाव हैं। भाव जब भगवान में लग जाते हैं तो वही स्वर्ग है, और वही जब नीचे उतर जाता है, किसी के प्रभाव में हो जाता है, संसार के प्रभाव में हो जाता है, विचारों के प्रभाव में हो जाता है, तो जीवन नर्क बन जाता है। तो आइए, जो मानव का मूलभूत स्वभाव है, किसी अभाव में, किसी प्रभाव में न पड़ करके और हम अपने स्वभाव से परम आनंद की प्राप्ति के लिए ध्यान में मग्न हों। करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। यह ध्यान, यह निर्विचार, यह विचार शून्य होना दिन, 4 दिन, 10 दिन, 2 साल, 4 साल का अनुभव नहीं है। मैं यदि 25 साल, 30 साल के अनुभव के बाद ये बात बोल रहा हूँ तो आपको भी समय तो लगेगा, एक दिन में नहीं होगा। फिर प्रारब्ध है, फिर आपके अभ्यास की जो इंटेंसिटी है, तीव्रता है, किस तीव्रता के साथ अभ्यास करते हैं और कितनी कंटिन्यूटी के साथ करते हैं, इन सब चीज़ों पर निर्भर करेगा कि आप कितना आनंद ले पाते हैं। क्योंकि स्वभाव में आनंद लेना नहीं होगा तो आनंद कहाँ से मिलेगा। यदि नसीब में नहीं होगा मोती, नसीब में नहीं होंगे सोने, नहीं होंगे असरफी, तो रास्ते पर पड़ा हुआ रहेगा तो भी आंख बंद करके आप गुजर जाएंगे, पता नहीं चलेगा। इसलिए इस संसार को एक साधन मात्र समझिए, मंजिल कहीं है ही नहीं। जहां आप चल रहे हैं उसका ही आनंद लीजिए, मंजिल कहीं नहीं है। परमात्मा को भी पाने की, पाने की होड़ खत्म कीजिए अपने अंदर। मेरा कहने का मूल अर्थ यही था कि पाने का होड़ खत्म होना चाहिए जीवन में। हमें कुछ नहीं प्राप्त करना है, हमें जो मिला है वो नहीं है कम, जो नहीं है वो नहीं है कम। जो मिला है है वह लाजवाब, जो नहीं मिला है नहीं है उसका ख्वाब। इसलिए जीवन में प्राप्त करने की, पाने की जो है होड़ में मत शामिल होइए, चाहे वो धन हो, चाहे वह पद हो, चाहे वो परमात्मा हो। पाने की यदि होड़ में आप शामिल हो गए तो फिर तो चीजें वहीं की वहीं रह गई, आप कहीं नहीं पहुंच पाएंगे। तो आइए इन्हीं उम्मीद के साथ हम निर्विचार होने की कोशिश करें, अभ्यास करें। जीवन में जो होना होगा वो तो होकर के ही रहेगा, न हमारी कुछ अर्जी, न हमारी कुछ मर्जी।
सौंप दिया जीवन प्रभु के हाथों में, जीत तुम्हारे हाथों में, हार तुम्हारे हाथों में। धन्यवाद, नमस्कार, ओम।